एबिपी सांजा देख रहे हो तुसी मेरा पर्ण मेरा शेर प्रोग्राम लेके मैं दीपती हासरां बुढ़ूंदी शुरुवात करन्या सापका डिप्टी सीएम ओपी सो नी विजलिंस दी रडार्ते नी विजलिंस दी टीम ने उना दे होटल दे उते रेड कीती है इस तो पहला बीते कल भी मोहाली विजलिंस दी टीम उना दे अमरिसर्च बन रहे नवे कारती पेमाश करन पहुंची सी मामला आमदन तुवाद जायदाद है इस तो इलावा जलंदर अमरिसर्च का पूर्थला दे विच वी इंकम टेक्स विपाक देवलो रेड कीती गई है पूरा मामला की सी ओवी तो अनुदसांगी अते नाढ़ी गाल पंजाब सिरकार दे वलो कीते गए वड़े एक्शन दी करांगे जुस दे तैत डेड़ लख दे करीब जो जाली पेंशन लेरे सान उना ते कारवाई हुई है उना दी पेंशन बंद करती गई है पंजाब विजिलन्स एक्शन मोड दे विच है सापका डिप्टी से एम ओपी सोनी विजिलन्स दे रडार ते ने ओपी सोनी दे होटल दी विजिलन्स वलो पैमाईश कीती गई है पीते दिनी मोहाली विजिलन्स ने ओपी सोनी दे नवे बंद रहे कर दी वी जांच कीती सी आमदन दुवा जायदाद मामने दिवे चोन अती नवंबर बीसो बाईनू सवाल जवाब होई सन हालांकि उस वेले ओपी सोनी ने अपने आपनो पाक साफ़ता से सियते होने एक बार फिर तो विजलन्स ने ओपी सोनी खिलाफ जांच शुरू कर देती है ओपी सोनी कॉंगरिस सरकार समेट डिप्टी सीम समेट कई वड़े ओधियां ते रहके काम काज कार शुके ने विजलन्स ने कोल शिकायत पहुंची सी कि कॉंगरिस ने ता सोनी ने बहुत सारियां चलते अचल जायदा दापना रखिया ने विजलन्स वियोरों ने इस बाबत एक शिकायत आठ नवंबर नो हासिल कीती सी इस मामले देवे चोन अती नवंबर नो ओपी सोनी तो पुछगेच हो चुकी है अधे हून विजलन्स ने ओपी सोनी दे नवे बंढ रहे कार दी जांच वड़ी है उदर विजलन्स दे कारवाई ते ओपी सोनी ने प्रतिकर्म दे होए के है कि उना कानून दे दाइरे दे विच रहे के काम कीते है अधे असी खुद विजलन्स विपाखलू जानकारी सांची कीती है जायदात सबंदी सारे सभूत दे गएने पूरा से योग कर रहे हैं ओपी सोनी ने कहा कि होटल मेरे मंत्री बरन तो पहला दा बन्या होए उस दे विच वी असी पूरा से योग कर रहे हैं ते सानून कानून ते पूरा परोस है कानून जो करेगा उस सिर मत्थे मज़ूर होवेगा वेखो जड़ा खोटल है वो दे सब्सक्राइब मेरे मंत्री बन तो पहलों दा बने अच्टाफ लेगा तो कोई नियो दी मैयरमेंट कार लन वो प्रोपर तरीके ना कुणून दे मतावक कीता है कुणून दे दारेज रहागे कीता है रताना सारीयां विया फाहिर कीतियां कु ये कोई बिला कारबान रहा है वो दा भी येना मेयरमेंट करने गाया ने तो कि उनना कुणून दे मतावक को न करना है तो करन वेलकम मैं किशेन को रोगदा थोला है मैं तो उनना साथ दे रहा है तस्वीरां चो नजर आ रहे ठी कानिया ते इंकम टेक्स विपाक ने रेड कीती है पहली तस्वीर अमनी सर्दी है जो थे हमरी सर्च हेट मास्टरों दे ठी कानिया ते रेड होई है दूसरी तस्वीर जुलंदर चो थे जुलंदर चो पास्टरों दे ठी कानिया ते आईट अफ्तार सिंग भी इंकम टेक्सी रोडारते हैं। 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 पर हुन पंजाब सरकार्दे वलो डेड़ लख दे करीब लोकां दे खिलाफ कारवाई करते हुए उन्हों दी पैंशन बंद करती गई है। ओधर कैबनेट मंत्री बलजीत को और मताबक पंजाब दे विच जो दिव्यांग बच्चे ने उन्हों अग्गे वदाउन दे लेई वी कम हो रहे हैं। आते अलग लग धावाँ ते एक खास पैल शुरू कीती गई है। फिलहाल था असी उन्हों दी पैंशन जो बांद कर देती है। जीदे करके साननों बजट चिमी फैदा होया। और 14-15 क्रोड हार मी निदा बच्चन लग गया। कि इस तो बाद सिरफ मृत्तक बैनेफिशरी नी। उस्तो बाद सिरफ बैनेफिशरी कर दे है कि जिनननों लोडी दी सी। जेड़ेव चंगे कर अनों बलाउन कर दे सी। साथ जार दे करीब हो भी साथे कोल गिंती आगी है। ते उस्तो बाद उननों भी असी कट्टम करन लगें। तेर दा सेम टाइम जीड़े डपार्टमेंटे नों वेरिफाई कर दे है। बुल्जिंच वेला एक छोटे जे ब्रेक दा हो गया। ब्रेक तो पार गल पंजाब पुलिसी गैंक्स्टरां खिलाफ कीती गई वड़ी कारवाई। आते पारत पाकिस्तान सरहत दी मिल्दी हैरोईंदी करांगी। फटिगर्ट साहब दी पुलिस ने जेलांच चल रहे अंतराजी तसक्री गिरोदा परदा फाशकी तैते असमामले देवेच चार तसक्रानों गिर्फतार कीता गया। ओदर जैपुर देवेच गैंक्स्टर लॉरंस बिशनोई गैंक देनाल जुड़े गैंक्स्टरान दी पुलिस देनाल मुठपेड होई है। अते नाढ़ी गल पारत पाकिस्तान सरहत दी पाकिस्तान दी डोना वाली साज़िश दी करांगी। जो दे तैद फिरोस पूर्देवेच तिन पैकेट बीएस अफ देजवाना ने हेरोईन परामत कीती है। नश्य विरोद विड़ी मुहिम दे तैद फतेगड सहाब पुलिस ने जेल चो चल रहे अंतर राजी दवाईयां आते। कैटल दा परदा फाशकार दियान जेल चो दो कैदियां आते एक सप्लायर से में चार व्यक्तिया नो गिरिफतार कीते। जिना दी निशान देही तेक गडाउं चो पांच लाखे कती हजार नशीलियां गोलियां ते कैपसुल बरामत होए ने। गिरिफतार कीते गए व्यक्तियां दी पहचां सनी कुमार, रंजीत सिंग, जदगे इशान गुपता ते रवी कुमार नो केंदरी जेल दो देना तो प्रोडक्शन वारंटे लियांदा क्या सी। गोलियां फड़ियां ने और रिमारकेबल मैंनों कहूंगा इन्वेस्टिकेशन होई है जड़ी प्रफेशनल त्रीके ना सब तो पहला एक मुल्जम एना ने फड़िया गोविंदगार दे विच सनी नामदा वो तो उन्नी हजार दे क्रीब जड़े ओप्योइड्स ते सारा जड़ा काटल है ओही हो चलवारे ने ओनानु फिर प्रटक्षिन बनते लेके आंदा एक इशान ते रवी यो के दुन्नों थे खलाफ प्लाव पकदवें काफी दर्जने ने अन्ड़ियां दे विच और उना दी पुछकेज दे विच जड़ा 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 दे आने दे ओसी इस कीता गया रुठोर गवरी होई है डिवटी है जैपुर दे खोना गोरियांच लॉरन्स दे तन शूटर थी पुलिस विचाले मुठपेड होई है शूटर बिती दे ने जैपुर दे जवाहर नगर्ज जी कलपते फारिंग कार पज़े सान इस हमले दी जिम्यवारी सोशिल मीडिया थे पोस्ट पाके रितिक बॉक्सर ने लई सी। पेड देवेच जो जखमी हुए उनानों समस हस्पताल पर दीकरवाथ तक ये। उसमें इन पतमासों के गोली लगे जिनका उच्चा उच्चा उनको यहां लेकर आई हमारे बास और तीनों के तीनों जो है उनके लेक्स में इंजिरीस है इन जो पेशेंट है प्रधी वह पेशेंट वोड़ा सा सीरियस है उसका वीपी भी डाउन था उसको सैटल कर लिया है और इन आईस्यू में लिया सेमी आईस्यू बैड नमर 9 का अभी स्टेबल है लेकिन उसके पाउं में जो चोट लगी है उसको उनके दौरे की संभावना कम लग रही है उसको भी सर्जिरी के लिए लेंगे इसी टीवेस वाले देखने के बाद के और बाकी के जो दो पेशे हते एक बार फिर तो पाकिस्तान दी ड्रोन वाली साजश होई है पाकिस्तान वाले पास यू सरहत अंदर एक बार फिर तो ड्रोन दाखिल होया बियसेफ ने 14 राउंड फायर कार इस पाकिस्तानी ड्रोन नू मुड पार दी सरहत तो वापस बाहर कार देता बियसेफ ने हाल पॉर्पूर पार्थ पाकिस्तान से माब बीओ पी मबो के दे एरिये जो पाकिस्तान तुआये तेन पैकेट हेराइन परामत कीते ने खोरा चेकिंग पार्टी देवलो सर्च ओपरेशन कर खेता दे विच्चो प्या होया एक स्वेद रंगदा पॉल्थिन बैक बरामत कीता ग्या सी जिस जो तिन पैकेट हरोईन दी रिकवरी होई है पाकिस्तानी नशात अस्क्रा ने इस तेप पिले रंगदी टेप चड़ा रखी सी जो सुंबिये सिव्धिजवाना ने बरामत कर लिया है बुल्टिंच विलाई खोर चोटे जे प्रेकदा हो गया है ब्रेक तो पारगाल केंदरी बजवर्दी करांगी एक फर्वरी नो केंदरी वितमांतरी नर्मला सीता रमन साल बीसो तैई चोवी दा बजट पेश करन जा रहेनी इस बजट ते दुनिया दियान नजराटी क्या होई या ने ते देश वासी वी इस बजट तो कई आसान लगा के बैठे होईनी वपारी GST दे विच कटोती दी मांग कारने इस तो इलावा टूरिजम इंड़स्ट्री दिनाल जुड़े होई लोक अगले दास सालान दिले टूरिजम इंड़स्ट्री नो टेक्स फ्री करन दी मांग कारने महलावा दी वी अपनी मांग है क्योंकि करेलू बजट दे उते वड़ा असर इस केंदरी बजट दा पैंदा है सो महंगाई ते ठल पॉंड दी मांग जोने महलावा कारिया ने नौजवाना दे वल्लो मांगी ती जारी है कि देश दे अंदर ही केंदर सरकार स्टार्ट अप दे फोकस करें वित्मंत्री निर्मला सीता रमान एक फरप्री नो केंद्री बज़ट पेश करन जारे नी उन केंद्र तो आस है कि केंद्री बज़ट महलावा नुवे कुछ राहत मिलेगी उदर संसल सेशन दा पहला हिसा 31 जनुवी तो शुरू हो चुक है जो तेरा फरप्री तकर चलेगा उथे ही 14 फरप्री तो 12 मार्च तकर चुटी रहेगी बज़ट सेशन दा तूसरा हिसा 13 मार्च तो 6 अपराल तकर चलेगा हालंकि परदान मंत्री मुधी ने संकेदेता है कि बज़ट देश दिल्लों का दे हिच्छ होवेगा उदर विरोधी बज़ट पेश हों तो पहला ही केंद सरकार्थी मंच्छत इस सवाल खड़े का रहने 10 लाख करोड रपिया पिशले समेने विच बैंकादा बटे खाते पाता और मैंनूनी लगदा पि ये तो आम बंदेनों कोई अमीद होवे पि हाँ भी ज़ड़ा हिंदोस्तान दी सरकार ज़ड़ी बज़ट देन जा रही है वो कोई बहुता वधिया होगा और क्योंके अनेंप्लोईमेंट वधि है गिया जड़ा लोन दी रिकवरी ये ओ कटी है गिया मद्दम वपारी बज़ट नू लेके उमीदा देवे चै टूरिजम इंडस्ट्री दिनाल सबंदत वपारिया मताबक करोना कारण टूरिजम इंडस्ट्री ने पहला ही पारी काटे नू चले है टूरिजम वपारी केंदर तो अगले 10 सालां देले टूरिजम इंडस्ट्री नू टेक्स फ्री करन दी मांकार ने नाल ही होटना ते लगे GST नो वी कट करन दी सलात ती गी है केंद सर्कार नो टुरिजम नो वदावा देन ते फोकस करन दी वी अपील कीती गई इमिग्रेशन इंडस्ट्री दे नाल सबंदत वबारियां ने ब्रेन ट्रेन नो लेके केंद सर्कार नो सोचन दी अपील कीती है तो चिंता जोता ही है कि रुजगार दी पाल दे विच नौचवान पिड़ी पारी गिंदेच विदेशन दा रुख कर रही है जिसनों रुखकंदी लोड है अधाई परसंट तक चले जानता है असी सगों अपने टूरिजम प्रमोशन जड़ी साथे को इंडिया नो नी वजिया मिलियो यह रभों यह ने के लिए निया चीजा मिलिया ही है इंडिया में एक बहुत मेजर इशू है जिसको शायद मीडिया भी इतना हाइलाइट नी करा जो कि ब्रें ड्रें का इशू है हमारा यूथ ना यहां रहना चाहता है और ऑनिसली उनके लिए इनाफ जॉब ऑपरचुनिटीज फिसलिटीज अवेलिबल भी नहीं है सो सरकार जितना भी हो सके I think they should allocate funds for higher education They should focus more on vocational training Education sector की allocation बढ़ाती है या कोई ऐसी schemes announce करती है तो that is the best thing they can do बजट नू लैके नौचवान पिडी वी जाकरुक नज़र आ रही है नौचवाना ने केंदर सरकार नू अपील कीती है कि देश अंदर start-up नू उध्शाहित करंते जोर्दता जाना चाहिद है तान जो नौचवान पिडी विदेश अंदर रुखना करे इस तो इलावा नाचवान पिडी ने मिडल क्लास नों इंकम टैक्स दिवी चो छोड़ देन दिवी अपील कीती है इस तरह से विजाब भी कर देगा, इस तरह से प्र इस तरह से प्रवीजन दी जाएए या टैक्स इस तरह से कम किया जाया है कि यही पर लोग अपनी जॉब्स रुणड़े यहां पर इस था खुले इंडस्ट्रीज खुले मेहलावा मुदाबक केंजरी बजट करेलू बजट नुबजट नुबड़े पतर ते मेहलावा दे दलील मुदाबक दाल आटा सने तेल के ओखरी दना ओखा होया पे उदर के लूबेकरी दा कम करवाण या मेहलावा दे दलील है की रॉब मठीरियल महेंगा हो रहे परुनलू प्रोड़क्ट्स पुराने पाते ही वेचले पैरनी नतीजन वपार काटिदा सौधा बन गए हम सोई में जाते हैं तो ऐसे लगता है भी आज क्या बनाए ब्रेट लेते हैं वो भी अब उसका भी डेट बढ़ गया काफी हम सोचेश कुछ चीज़े जैसे जो घर की चीज़े धर सोई में यूज़ करते हैं वो चीज़े तोड़ सी सस्थी होगै उसका Baamos और आफी हो जिस्से के हम हम महगाई हमैं भी लगने लग предлагi मैं यह सोची जो ग्रीव लोग हैं वो कैसे गुजारा करते हुएंगे आट्टे आट्टे का भी रेट बहुर बढ़ गया आट्टा भी अब फहले डीट सो थो डीट सो भी जारा हो गया दोसर भी हो गया हमारा ज़ो रो मटिरियल जो बेकरी में हम बेसिकली यूज करते हैं वो अब बहुत जादा प्राइस पे हमार को मिलता है और हमार को जो बेक करके देनने होते हैं आटम्स जो हमारी बेकड आइटम्स होती हैं वो हमारे वो ही रेट पे चलती है वो कस्टमर हमार को समझी नहीं सकते कि हमारा raw material भी महंगा हो रहे है जैसे हमारी gas है बहुत महंगी हो रही है आट्टे का rate है वो बहुत महंगा हो गया है मैदा हमार को बहुत महंगा मिलते है शुगर जो हमारी basically raw material जो हमारी bakery में यूज हो रही है बुल्टिंच विला एक होट छोटे जे ब्रेक दा हो गया ब्रेक तो पारगाल G20 सब्मिट आते पंजाब दिनाल जुडियां कुछ होट खबरांदी करांगे चंडिगर देवेच दो रोजा G20 समिट दा दूसरा दिन रहा जुस देवेच अंतराश्ट्री मुद्यां आती विती विश्यां थे विचाच चचा कीती गी है इस मीटिंग देवेच सौ विदेशी डेलिगेट्स हिस्सा बनेने आती नाढ़ी दसुहा दिगाल करांगे जथे पंजाब सरकार्दे खेलाफ प्रदर्शन हुए जी ट्वन्टी सब्बिट्च इंट्रनेश्ट्र फेननच्यल आर्किटेक्च्चल वरकिंग गुरुप दी पहली दो दिन दी मीटिंग चंडिगर्च समाप्त हो चुकी है मीटिंग दे बाद वित मंत्राले दे सलाकार अनुपी मताईने के है कि आई एफ ए डब्यो जी दी पहली मीटिंग सी जिस्च दूसरी मीटिंग दे ले कि एक जंडा रहेगा इस दे विचार चर्चा होई है क्योंकि एक तरह दे नाल दूसरी मीटिंग दे ले एक इनपूट मीटिंग दी तरह सी ओधर इस ग्रूप दी मीटिंग मार्च हुन्ट दो ते तन नुँ होएगी जिस्च दा वैन्यू हलिता नहीं होया दूसरी मीटिंग दे वेच मेंबर देशा दे केंदरी बैंक का दे प्रेजिडेंट हिसा लेंगी इस मौकि योना किहा कि मीटिंग दे वेच मल्टी लेटरल डवल्पमेंट बैंक सनु की वे मजबूत कीता जाए उस दे चर्चा होई है इस तो इलावा करज नो किस तरह टेकल करने आते जिन अदेशा दी आर्थिक हालत करज दी वज़ा दे नाल खराब हो सकती है उना देशा नो किस तरह वित्ती मदद देती जाए उस दे वी विचार होई है पुराणी पेंशन बहाली कमेटी दे वलो दसुहा दे हाजी पोच पंजाब सरकार खिलाफ जम के नारे बाजी कीती गई है अथे पंजाब सरकार वलो जारी कीते गए अधूरे नोटिफिकेशना दिया कापिया वे साडिया गिया प्रदिशन कारी मुलासम पुराणी पेंशन स्कीम लागू करन दी मांग कार रहनी आते जीपी एफडी को तोटी करन दी वी मांग हो रही है प्रदिशन कारिया मताबक को पंजाब सरकार खिलाफ स्ट्रेट लेवल ते रैली करन गे तिफर केंदर सरकार खिलाफ मूवमिन्ट तेज होवेगी पंजाब जी सरकार जड़ी है एनपेस हूब हूट अंग रेना हर खीले वसीले चूट बोल के लागू कर रही है और चुठा लारा लपा लाके सानू सिर्फ बड़े अंदोलन करन तो रोक रही है प्रांतू मजबूर कार रही है कि यसी अपने दुखांदा जहार जड़ा है वो एक बड़्डा स्टेट पत्री राष्ट्र ब्यापी अंदोलन करके सरकार नू अपनी जड़ी जैज सब दानक मंग है प्राणी पैंचन दी वोसनू मनन दे लई और हूब हूब पैला दी तरहां लागू कान दे लई मजबूर करिये इना नू शेमी ने दे टाइम मंग दे सी लगपक साल दा टाइम दे दिता है उन मलाजम जेते बंदियां स्टेट पदरते भी ते नैशनल पदरते भी पंजाब सरकार और नैशनल गोर्मेंट मोदी सरकार दोना दे खलाफ अपनी मोच्चे बंदी मजबूत करूगी आन वाले टाइम दे बिच सब तो पहला असी अपने स्टेट लेवल ते रैली करांगे पगवांतमान सरकार नू हुला रादमांगे कि हुन भी जाग जाओ ते मुलाजमा नू इनना ना प्रकाओ कि ओ सरकां ते अपने प्रवार समेथा के ताड़े खलाफ परदर्शन करना ते दूसरे पासे नैशनल लेवल ते साड़ी मोवेंट भी तेज हो रही है इस तो इलावा कंपनी वलो बनाए जा रहे उत्पाधा नू लैके वी रूची दिखाई इना खबरा देनाल इस बुल्टरिंचे नैसी देश दूनिया ते पंचाब ती हारफ़टी खबर दिली तुसी देख देरो एबी पी सांजा